आजाद हिंद फौज का फैला दुनिया में परिकास रहेगा वो आजाद हिंद फौज जिसका गठन नेता जी सुवास चंद्रबोस ने किया जिन के लिए आज भी रहष्य बना हुआ है पूरे विस्व के लिए आज भी रहष्य बना हुआ है कि नेता जी सुवास चंद्रबोस जीवित है या इस दुनिया में नहीं रहे आज भी उनका रहष्य बना हुआ है और ऐसे वो क्रांती कारी जिनोंने अंग्रेजोंने हर तरह का लालच जिन को दिया लेकिन किसी भी लालच को सुविकार नहीं किया और लालच के वल एक था कि मेरा देश आजाद हो जाए मेरी भारत माता को आजाद ही मिलनी चाहिए आजाद हिंद फोज का फैला दुनिया में परिकास रहेगा सवतंतरता सेना नी तेरा अमरसना इतिहास रहेगा आजाद हिंद फोज का फैला दुनिया में परिकास रहेगा सवतंतरता सेना नी तेरा अमरसना इतिहास रहेगा हाई यूपी में जिला बुलंद सहर अरे खास तरवेस पुरे काम तेरा दीवान सिंग के लाल देश में अमर रहेगा नाम तेरा दीवान सिंग के लाल देश में अमर रहेगा नाम तेरा हाँ चोधरी जहान सिंग सेना नी जोध्री जहन सिंग सेनानी घट घट में तेरा वास रहेगा सोततता सेनानी तेरा अवर सटा इतिहास रहेगा हाँ आजादी के महनायक का तुमने साथ निभाया था लड़ी लड़ाई जेले गए पर दिल भर न घबराया था अभारत मा की रक्षा में तेरा हर पल अर्पित सास रहेगा मेरे दादा, मेरे दादा, परमादर्णिय दादा, चौदरी जहान सिंग जी, जिन के घर में, यनि कि एक बेटी का जन्म हुआ, और उस बेटी, के ही हमारे ये मनसज मेरे आदनी भाई, जी हाँ, आदनी भाई, नवीन जी और नकुल चौदरी जी, जी हाँ, अलो, नवीन जी और नकुल चौदरी जी उनका हम तहदिल से धन्यवाद करते हैं, कि जीनों ने, यहाँ पर दादा के नाम को, हमेशा के लिए अमर करने के लिए, जीवित रखने के लिए, तनमंधन समर्भित कर दिया, एक बार जोड़ दाताली, उनके सम्मान में आपकी तरफ से होनी चाहिए, कैसे बलां? हाँ सत्यवती बेटी को तुमने मान के बेटा पाला था, पत्नी जंगीरी तेवी की तू रक्षा करने वाला था, नवीन धेवका न कुल भी तेरे, पण चर्णों का दास रहेगा, सवतंत्रता सेना नितरा, अमर सदा इतिहास रहेगा, अरे, 105 साल की उमर थोड़ी नहीं हुआ करती, आज के समय में अगर 70, 80, 90 को कोई पकड़ गया, तो 90 सबाद में ये गिनना सुनू कर देख, पता नहीं आखरी घड़ी कब आ जाए? भाई नरेतर चौधरी जी कभी हम बार बार धनिवाद करते हैं, क्योंकि साथियों कहा गया है, कहा गया है कि लाल लाल तो सब कहें, लाल लाल तो सब कहें पर लाल तो थे वो लाल, जो लाल लहू से कर गए, दुश्मन का सरलाल साथियों, दुश्मन का सरलाल, जिनोंने साथियों सहादत दी है, जिनोंने अपने देश को आजात कराने की लडाई लड़ी है, कुछ अब तक बच्चे हुए रहे हैं क्योंकि हमारे परदान जी बता रहे थे कि, लगबख दस अभी सोतंत्रता सैनानी जो है जीवित है, उन मेंसे भी बुलन सहर जिले में दो थे, और चोधरी जहांद सिंग जी उनकी आज, उन दो मेंसे भी हो सकता है, अकेले दादा ही रहे हों, और वो भी अब जो हमारे बीच से चले जरूर गए हैं, लेकिन ऐसे, आधनिये नवीन और नकुल जी, वो भी पांच सो रुपे देकर के, इस सरद्धाज लिगीत का सम्मान बढ़ा रहे हैं, मैं उनका तैदिल से हाद दिख धन्यवाद करता हूँ, जोड़ दार ताली आपके द्वारा हो जाएं, जोड़ दार ताली करिए, कि यह कितने भी हो, लेकिन ये नास्वान संसार है, इसको छोड़कर जरूर जाना होता है, किसी ना किसी रूप को धार करके फिर आजाता है, लेकिन ये सरीर छोड़ना जरूर होता है और हमारे दादा भी इस सरीर को त्याग करके कोई दूसरा रूप धारन करके जरूर इस दुनिया में कही न कहीं पर जीवित यनि कि कोई न कोई और जीव के रूप में जनम लेंगे कैसे बला हाँ 105 साल जी के सब नाता तोड़ चल्या गया पुत्री और धेवते सब को रोते छोड़ चल्या गया गुरु प्रमपाल की किर्मासे तूझे विरभाटी पास रहेगा सवकं करता सेना नी तरा अम सदा इतिहास रहेगा आजादी के महनायक का दुनिया में परिकास रहेगा सवकं करता सेना नी तरा अमर सदा इतिहास रहेगा सवकं करता सेना नी तरा अमर सदा इतिहास रहेगा